नमस्कार दोस्तों, मैं शांतनु आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel unique tech solution पर। दोस्तों, आज के वीडियो में हम देखेंगे पदार्थ के बारे में कि पदार्थ कितने प्रकार का होता है। उसके बाद हम इलेक्ट्रिक करंट के बारे में पढ़ेंगे और किसी भी circuit में इलेक्ट्रिक करंट कैसे बहता है इसके बारे में जानेंगे। लेकिन दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से कहना चाहता हूं कि अगर आप लोग मेरे इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के साथ ही सब्सक्राइब के पास में जो घंटी का आइकन है उसे ज़रूर प्रेस कर दे, ताकि नेक्स्ट टाइम मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल मिल सके। तो दोस्तों, आज मेरा यह जो है इलेक्ट बेसिक इलेक्ट्रॉनिक सीरीज़ का दूसरा पार्ट है। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ और ऑन करते हैं हम अपने कंप्यूटर स्क्रीन को। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, इससे पहले वाले वीडियो में मैंने पदार्थ किस प्रकार से बना होता है, अणु परमाणु क्या होता है, इसके बारे में आपको जानकारी दी थी। तो उसके बाद हमारा ये चैप्टर टू है, बेसिक इलेक्ट्रॉनिक सीरीज़ का चैप्टर टू है। तो इसमें हम जानेंगे पदार्थ के बारे में कि पदार्थ कितने प्रकार का होता है। तो दोस्तों, यहाँ पे पदार्थ होता है तीन प्रकार का। चालक पदार्थ जिसे हम कंडक्टर कहते हैं इंग्लिश में, कुचालक पदार्थ जिसको हम इंसुलेटर कहते हैं, और अर्धचालक पदार्थ जिसे हम कहते हैं सेमीकंडक्टर। ठीक है, चालक, कुचालक और कंडक्टर। अब हम इन तीनों को एक एक करके पढ़ेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं चालक पदार्थ यानी कि कंडक्टर। कंडक्टर क्या होता है? वह पदार्थ जिसमें विद्युत धारा बिना किसी रुकावट के प्रवाह हो सके या बहता है। ठीक है, मतलब बिना किसी रुकावट के बहता है, या फिर वह पदार्थ जिसमें electrons बिना किसी रुकावट के बहता है। मतलब जैसा कि पिछले वीडियो में बताया था, विद्युत धारा क्या होता है, फ्लो ऑफ electrons को हम विद्युत धारा कहते हैं। यानी कि वह पदार्थ जिसमें electrons बिना किसी रुकावट के फ्लो हो सके उसे हम क्या कहेंगे, चालक पदार्थ यानी कि कंडक्टर मटेरियल। तो यह है कंडक्टर मटेरियल की परिभाषा। ठीक है, कंडक्टर मटेरियल कौन कौन से होते हैं दोस्तों? ये हमारे जैसे कंडक्टर जो एल्यूमिनियम है, उसके बाद कॉपर है, आयरन है, मतलब सभी तरह की धातुएं कंडक्टर में आती है। जितने तरह के मेटल हैं, मेटल जो होती है दोस्तों वो सब कंडक्टर में आएगा। तो नेक्स्ट है हमारे पास कुचालक पदार्थ यानी कि इंसुलेटर। इंसुलेटर वह पदार्थ जिसमें विद्युत धारा प्रवाह नहीं हो सकता। ठीक है, क्या नहीं हो सकता? विद्युत धारा प्रवाह नहीं हो सकता। या फिर वह पदार्थ जिसमें इलेक्ट्रॉनों का प्रभाव नहीं हो पाता है, जिस उसे हम सॉरी, उसे हम कुचालक पदार्थ कहते हैं, यानी कि इंसुलेटर मटेरियल। इसमें electrons क्यों फ्लो नहीं हो पाते हैं? क्योंकि इनकी जो आणविक बनावट है, मतलब जिस इसमें फ्री electrons नहीं होता है। जब किसी भी कंडक्टर में, किसी भी मैटर में फ्री electrons होते हैं तभी हम उसको या तो electrons दे सकते हैं या उससे हम electrons ले सकते हैं। और electrons देने लेने के प्रक्रिया के दौरान ही विद्युत धारा उत्पन्न होती है या बहती है, ठीक है, बहती है, विद्युत धारा बहती है। तो इंसुलेटर पदार्थ यानी कि कुचालक पदार्थ में क्या होता है फ्रेंड्स, इसमें कोई फ्री electrons नहीं होता है। पूरे जितनी कक्षाएं होती हैं इनकी, ये बिल्कुल सेट होता है, एकदम फिक्स होता है। तो इसमें कोई फ्री electrons ना होने के कारण इससे ना तो हम इलेक्ट्रॉन दे सकते हैं, ना ही इससे हम इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर सकते हैं, ठीक है। इस वजह से ये electrons का प्रवाह नहीं कर पाएगा। ओके, तो इसकी परिभाषा क्या क्या है कुचालक पदार्थ की? वह पदार्थ जिसमें विद्युत धारा प्रवाह नहीं हो सकता या वह पदार्थ जिसमें इलेक्ट्रॉन प्रवाह नहीं होता है, कुचालक या इंसुलेटर कहते हैं। अब इंसुलेटर की ज़रूरत क्यों पड़ी? क्यों इंसुलेटर की ज़रूरत हमें इसलिए पड़ी, ऐसी जगह जहाँ पे हमें विद्युत धारा को पहुँचने से रोकना होता है, मतलब ऐसी जगह पर इंसुलेटर का उपयोग करते हैं जहाँ पे हमें विद्युत धारा को नहीं पहुँचाना होता है। जैसे कि हमारे घरों में जो वायरिंग होती है दोस्तों, वायरिंग के ऊपर जो ये रबड़ चढ़ा रहता है, ये इंसुलेटर होता है। अगर इसमें विद्युत धारा प्रवाह होता तो क्या हम वायरिंग वगैरह कर सकते हैं? नहीं कर सकते। इसलिए विद्युत धारा जो कंडक्टर है इसके अंदर कॉपर, ठीक है, कॉपर कंडक्टर में आता है, कंडक्टर के कंडक्टर में जो विद्युत धारा बह रहा है उसे बाहर आने से कौन रोक रहा है? तार का कवर यानी कि इंसुलेटर। दूसरा चीज़ हमारे पास है दोस्तों, ये हमारा पेचकस या स्क्रू ड्राइवर जिसको कहते हैं। इसमें ऊपर जो ये ग्रीन कलर का बना होता है, ये क्या होता है फ्रेंड्स, एक मिनट, ये जो ग्रीन कलर का बना होता है दोस्तों, ये क्या काम करता है? ये विद्युत धारा को हमारे पास आने से रोकता है, जिससे कि हमें शौक ना लगे काम करते टाइम। तो इंसुलेटर का प्रयोग कहाँ किया जाता है? इंसुलेटर का प्रयोग वहाँ किया जाता है जहाँ हमें विद्युत धारा को प्रवाह होने से रोकना है, यानी विद्युत धारा को पहुँचने से रोकना होता है। ये दोस्तों एक तरह के इंसुलेटर होता है, ये भी जो इलेक्ट्रिक लाइन में काम आता है, ठीक है। कहाँ काम आता है? इलेक्ट्रिक लाइन में, जो आपने बड़े-बड़े पोलों में देखे होंगे, जो हाई टेंशन लाइन होता है इलेवन के वी, तैंतीस के वी या एल टी लाइन, उसमें अलग-अलग तरह के इंसुलेटर का उपयोग किया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। तीसरा है हमारे पास अर्धचालक पदार्थ। वह पदार्थ जो कि ना तो विद्युत का अच्छा कंडक्टर होता है, ना ही एक अच्छा इंसुलेटर होता है। मतलब ये ना तो विद्युत को ढंग से रोक पाता है और ना ही विद्युत को फ्लो कर पाता है। मतलब ना तो ये विद्युत को फ्लो होने देता है, ना ही विद्युत को पूरी तरह से रोक पाता है। यानी कि ना तो ये अच्छा कंडक्टर है और ना ही अच्छा इंसुलेटर है। ये कंडक्टर और इंसुलेटर के बीच का पदार्थ है जो कि करंट को बहुत कम मात्रा में फ्लो करने देता है, जिसे हम क्या कहते हैं, सेमीकंडक्टर। जैसे कंडक्टर में क्या आ गया, हमारे जितने भी धातुएं हैं, जो भी धातु होते हैं वो सब कंडक्टर मटेरियल है। इंसुलेटर क्या होता है, इंसुलेटर वह कौन कौन से, लकड़ी हो गया हमारा, मिट्टी हो गई, चीनी मिट्टी, उसके बाद हमारे प्लास्टिक, इस रबड़, इस तरह की सभी चीज़ें क्या होता है, इंसुलेटर होता है। अब तीसरा अर्धचालक पदार्थ कौन कौन से होते हैं, तो अर्धचालक पदार्थ होता है हमारा सिलिकॉन और जर्मेनियम, ठीक है, ये है अर्धचालक पदार्थ, ठीक है, सिलिकॉन और जर्मेनियम। अब अर्धचालक की ज़रूरत क्यों पड़ी, क्योंकि दोस्तों जो हमारा इलेक्ट्रॉनिक circuit होता है उसमें बहुत से ऐसे जगह मतलब वोल्टेज की अलग-अलग वोल्टेज की ज़रूरत पड़ती है। जैसे कहीं पे पाँच वोल्टेज की ज़रूरत है, कहीं पे हमें थ्री पॉइंट थ्री वोल्टेज की ज़रूरत है, कहीं दो वोल्टेज की ज़रूरत है। तो हम हर सप्लाई के लिए ट्रांसफार्मर तो नहीं लगा सकते, भाई ट्रांसफार्मर लगाएंगे तो हमारा circuit बहुत बड़ा हो जाएगा। तो उसकी जगह सेमीकंडक्टर से रेजिस्टेंस वगैरह बनाए जाते हैं जो कि बहुत आकार में छोटा होता है और वोल्टेज को ड्रॉप कर देता है। तो क्या होता है, उनको बनाने के लिए सेमीकंडक्टर पदार्थ में कुछ और पदार्थ मिलाया जाता है, मतलब कुछ और पदार्थ मिला के अपने इच्छ, एक निश्चित अनुपात में मिलाकर आवश्यकता अनुसार वोल्टेज आउटपुट लिया जा सकता है। तो सेमीकंडक्टर पदार्थ कौन-कौन से हैं, एक तो हमारा हो गया सिलिकॉन, दूसरा हो गया जर्मेनियम, और भी एक दो तरह के आते हैं, बाकी ज़्यादातर ये यूज़ होता है सिलिकॉन और जर्मेनियम, ठीक है। अब क्या होता है, सिलिकॉन और जर्मेनियम के अंदर अलग-अलग पदार्थ, मतलब बहुत से अलग-अलग पदार्थ मिलाकर एक नया पदार्थ बनाया जाता है, जिससे कि डिवाइसेस, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस बनते हैं। वो पदार्थ कौन-कौन से हैं, जैसे कि boron, aluminium, gallium, indium, phosphorus, organic, arsenic sorry, antimony आदि। इनको मिलाकर क्या होता है, इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस बनाए जाते हैं, जो कि रेजिस्टेंस, ट्रांजिस्टर, कैपेसिटर, आईसीज वगैरह इनको मिला के बनाया जाता है। अब जब इन पदार्थों को मिलाते हैं, कौन किन पदार्थों को, सेमीकंडक्टर के अंदर बोरोन, एल्यूमिनियम, इन इस तरह के पदार्थ को मिलाते हैं, तो इनके जो इलेक्ट्रॉनिक संरचना है, सॉरी जो इनके आणविक संरचना है वो चेंज हो जाता है। चेंज होने के कारण क्या होता है, जो सेमीकंडक्टर बनता है फाइनल प्रोडक्ट सिलिकॉन और जर्मेनियम, या फिर सिलिकॉन के साथ एल्यूमिनियम मिलाने के बाद, या फिर जर्मेनियम के साथ एल्यूमिनियम, बोरोन, गैलियम कुछ मिलाने के बाद जो नया पदार्थ बन बनता है, उनके आधार पर सेमीकंडक्टर को दो भागों में बांटा जाता है। कौन कौन से दो भागों में बांटा जाता है? अर्धचालक को दो भागों में बांटा जा सकता, जाता है। एक होता है एन टाइप और होता है, एक दूसरा होता है पी टाइप, यानी कि एन टाइप सेमीकंडक्टर और पी टाइप सेमीकंडक्टर होता है। अभी एन टाइप पी टाइप क्या है आगे देखते हैं। एन टाइप सेमीकंडक्टर यानी नेगेटिव, एन मतलब नेगेटिव, जिसमें नेगेटिव पदार्थ की मात्रा ज़्यादा होता है, ठीक है। आसान भाषा में अगर समझना हो तो जब किसी सेमीकंडक्टर में ऐसा पदार्थ मिलाया जाए जिसकी, जिसके की परमाणु की अंतिम कक्षा में मुक्त इलेक्ट्रॉन पाँच होते हैं, क्या होता है? पाँच, मतलब या तो क्या कहते, या तो मतलब सिलिकॉन में, ठीक है, सिलिकॉन, हम सिलिकॉन का उदाहरण ही लेते हैं। सिलिकॉन में ऐसा पदार्थ मिलाया जाए जिसके अंतिम कक्षा में, ठीक है, किसके? सिलिकॉन के साथ मिलाए जाने वाले पदार्थ के, ना कि सिलिकॉन के, ठीक है, सिलिकॉन के साथ जो पदार्थ मिलाया जा रहा है उसके, मतलब जब किसी सेमीकंडक्टर पदार्थ में ऐसा पदार्थ मिलाया जाता है जिसके अंतिम कक्षा में पाँच इलेक्ट्रॉन मुक्त होता है, पाँच इलेक्ट्रॉन मुक्त होता है। यहाँ हम एंटीमनी का लेते हैं। ये दोस्तों एंटीमनी का आणविक स्ट्रक्चर है, जिसमें क्या होता है, इसकी कक्षा है, ये तो हो गया न्यूक्लियर हो गया सेंटर में, उसके बाद एक दो तीन चार पाँच कक्षाएं हैं दोस्तों इसकी। इसकी अंतिम कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन हैं? पाँच, एक दो तीन चार और ये पाँच। अर्थात वह जब किसी सेमीकंडक्टर पदार्थ में ऐसा पदार्थ मिलाया जाए जिसके अंतिम कक्षा में पाँच इलेक्ट्रॉन, पाँच इलेक्ट्रॉन हो तो उसे हम एन टाइप सेमीकंडक्टर कहते हैं। क्या कहते हैं उसे हम? एन टाइप सेमीकंडक्टर, यानी कि नेगेटिव टाइप सेमीकंडक्टर कहते हैं। दूसरा क्या है हमारे पास? P type semiconductor. P type में क्या होता है, जब किसी सेमीकंडक्टर पदार्थ में, यानी कि सिलिकॉन का ही हम एग्जांपल लेके चल रहे हैं, वहाँ हमने क्या मिलाया था? एंटीमनी सिलिकॉन के साथ, तो क्या बना वो? N type semiconductor, N type semiconductor, ठीक है। अब सिलिकॉन के साथ अपन क्या मिला रहे हैं? बोरॉन, ठीक है, बोरॉन मिला रहे हैं। तो आगे देखते हैं, जब किसी सेमीकंडक्टर पदार्थ के अंदर ऐसा पदार्थ मिलाया जाता है, मतलब सिलिकॉन के साथ ऐसा पदार्थ मिला दिया जाए जिसके कि अंतिम कक्षा में तीन electrons हो, मतलब उसमें कितना था? पाँच electrons, किसमें? एंटीमनी में। अभी हम क्या मिला रहे हैं? बोरॉन मिला रहे हैं। क्या मिला रहे हैं? बोरॉन। तो इसमें कितने electrons हैं? तीन electrons, यानी कि सेमीकंडक्टर पदार्थ के साथ ऐसा पदार्थ मिलाया जाए जिसके कि अंतिम कक्षा में तीन electrons मुक्त हो तो उन दोनों पदार्थों के मिश्रण से, किन दोनों पदार्थों के? Silicon plus boron, silicon plus boron, इन दोनों पदार्थों के मिश्रण से जो नया पदार्थ बनता है वो क्या होता है? पी टाइप सेमीकंडक्टर, यानी कि पॉजिटिव टाइप सेमीकंडक्टर। ठीक है, अब ये पी टाइप एन टाइप दोस्तों आगे जब हम ट्रांजिस्टर पढ़ेंगे ना तो उसमें ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि हमारे पास पीएनपी ट्रांजिस्टर होता है, एनपीएन ट्रांजिस्टर होता है, डायोड में भी पी और एन। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा विद्युत के प्रकार, मतलब टाइप ऑफ ELECTRICITY. विद्युत कितने प्रकार की होती है? विद्युत हमारे पास दो प्रकार का होता है। एक क्या होता है? आवर्ती धारा यानी कि डायरेक्ट करंट, दूसरा होता है हमारे पास प्रत्यावर्ती धारा यानी कि अल्टरनेटिंग करंट। एक क्या होता है? डायरेक्ट करंट होता है, एक होता है अल्टरनेट करंट। अब इन दोनों के बारे में हम एक एक करके पढ़ते हैं। आवर्ती धारा यानी कि डायरेक्ट करंट, जिसे हम डीसी भी कहते हैं, ठीक है, ऐसी विद्युत धारा जिसका मान और दिशा, जिसका मान व दिशा समय अनुसार नहीं बदलता है, एक ही समय रहता, एक ही तरह का रहता है, उसे हम डायरेक्ट करंट कहते हैं। मतलब ऐसी विद्युत धारा जिसकी मान व दिशा एक ही जैसा रहता है, नहीं बदलता है, उसे हम डायरेक्ट करंट या डीसी या आवर्ती धारा कहते हैं। ठीक है, अब एक जैसा कैसे रहता है, हम पहले एसी को पढ़ लेते हैं तो आपको समझ में आ जाएगा। तो पहले हम पढ़ते हैं प्रत्यावर्ती धारा, एसी करंट। एसी करंट क्या होता है? ऐसी विद्युत धारा जिसके मान व दिशा समय अनुसार बदलता रहता है। क्या होता है? समय अनुसार बदलता रहता है, मतलब ये फ्लक्चुएट करता है। सिंबल मतलब एक वेव के फॉर्म में होता है जो टाइम के अनुसार बदलता रहता है, उसे हम प्रत्यावर्ती धारा कहते हैं। देखिए कैसे, देखिए दोस्तों ये है हमारा प्रत्यावर्ती धारा। एक मिनट मैं पेन थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ। ये हमारा एसी एसी सिंबल, ठीक है, वास्तव में धारा ऐसे ही चलता है। अब इसमें ऊपर की तरफ क्या होता है दोस्तों? पॉजिटिव, जो ऊपर वाला हिस्सा है वो होता है पॉजिटिव, जैसा कि यहाँ बना हुआ है, ठीक है, ये बन रहा है। और नीचे होता है नेगेटिव, ठीक है, और बीच का हिस्सा होता है ज़ीरो, यानी कि ना पॉजिटिव ना नेगेटिव, ठीक।
तो क्या होता है, वह धारा जिसका मान और दिशा समय अनुसार बदलता रहता है। एक तो मान बदलेगा, दूसरी दिशा कैसे बदलता है देखते हैं। दोस्तों, जो हमारे घरों में लाइट आती है, एसी सप्लाई होता है, वो क्या होता है, जीरो से शुरू होता है, फ्लक्चुएशन करता है। फ्रिक्वेंसी आपने सुना होगा 15 हर्ट्ज, तो वो क्या करता है, एक मिनट के अंदर 50 बार फ्लक्चुएट होता है, यानी कि 50 बार अपने उच्चतम मान पे जाता है और अपने न्यूनतम मान पे जाता है, एक मिनट में 50 बार, इसलिए हम उसे कहते हैं 15 हर्ट्ज की फ्रिक्वेंसी। तो क्या होता है दोस्तों, ये जो एसी होता है ये सबसे पहले जीरो से चलता है, ये इसका न्यूनतम मान, सबसे न्यूनतम नहीं न्यूनतम मान, ठीक है। ये धीरे धीरे बढ़ता है प्लस की ओर, यानी कि प्लस की ओर, प्लस में अपने उच्चतम मान पे पहुंचता है। अप, अपने एसी का उच्चतम मान क्या है, 220 वोल्ट, ठीक है। ये अपने उच्चतम मान 220 वोल्ट तक जाएगा, जीरो से चलेगा ये 1 2 3 4 5 6 ऐसा करके 220 तक जाएगा। उसके बाद ये फिर डाउन होने लगेगा, मतलब 220 से 219, 218, 217, फिर डाउन होएगा और जीरो पे आएगा। क्या आएगा, जीरो पे, ठीक है। अभी ये किधर बढ़ा, पॉजिटिव की तरफ, ठीक है। ये अभी पॉजिटिव की तरफ बढ़ा, ऊपर पॉजिटिव होता है, नीचे नेगे-, नेगेटिव होता है। तो शुरू में क्या होता है, ये जीरो से चलता है तो धीरे धीरे पॉजिटिव की ओर बढ़ता है, फिर अब कम होते होते जीरो, जीरो पे आता है, फिर अपने न्यूनतम मान मतलब माइनस में जाता है, यानी नेगेटिव की तरफ बढ़ता है। तो फिर ये जीरो से क्या होता है, वापस नेगेटिव की तरफ बढ़ता है और अपने न्यूनतम मान यानी कि माइनस दो सौ बीस वोल्ट तक जाता है। उसके बाद फिर वापस जीरो पे आता है। कहाँ आता है ये, जीरो पे आता है धीरे धीरे। तो ये क्या होता है, पूरा एक साइकिल होता है, ठीक है। एक बार अपने उच्चतम मान 220 वोल्ट पे गया, फिर जीरो पे आया, फिर अपने न्यूनतम मान माइनस दो सौ बीस वोल्ट पे गया, फिर जीरो पे आया। इसको क्या कहते हैं, पूरे को एक साइकिल कहते हैं, यानी कि एक साइकिल पॉजिटिव का, आधा साइकिल पॉजिटिव का, आधा साइकिल नेगेटिव का, आ-, आधा साइकिल पॉजिटिव का, आधा साइकिल नेगेटिव का। तो क्या होता है, ये पॉजिटिव की तरफ बढ़ा, फिर जीरो पे आया, फिर नेगेटिव की तरफ बढ़ा, इसलिए ये हो गया एक साइकिल। तो अगर यहाँ से यहाँ तक का हम देखेंगे तो ये क्या कहलाएगा, एक हर्ट्ज, यानी कि एक सेकंड में एक बार। अब 50 हर्ट्ज मतलब एक घंटे में 50 बार। तो हमारी जो एसी होता है घरों में, एक सेकंड में ये 50 बार प्लस माइनस प्लस माइनस होता रहता है। लेकिन ये 50 हर्ट्ज की फ्रिक्वेंसी इतनी ज़्यादा होती है कि हमें ये आंखों से दिखाई नहीं देता है। तो एसी में क्या होता है, प्लस और माइनस, यानी कि धन, ये सॉरी फेज और न्यूट्रल एक ही में होता है, एक ही में, ठीक है। एक ही तार में पॉजिटिव भी होगा और नेगेटिव भी होगा। इसीलिए आपने देखा होगा जब हमारे रिमोट का सेल उल्टा लग जाता है तो हमारा रिमोट काम नहीं करता, लेकिन हम जब टीवी के पिन को लगाते हैं तो कैसे भी लगा देते हैं, चल जाता है। क्यों? क्योंकि एसी में पोलरिटी का यानी पॉजिटिव नेगेटिव का कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, उसे हम उल्टा सीधा लगा सकते हैं। लेकिन डीसी, डीसी में क्या होता है दोस्तों, अब चलते हैं अपन डीसी में। तो एसी समझ में आ गया, 50 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी क्या होती है, एक घंटे में ये अपने उच्च एक सॉरी एक मिनट में कितनी बार अपने उच्चतम मान पे जाता है और कितनी बार अपने न्यूनतम मान पे आता है, उसे हम फ्रीक्वेंसी कहते हैं, फ्रीक्वेंसी कहते हैं। तो हमारे घर की एसी एक मिनट के अंदर 50 बार अपने उच्चतम मान पे जाता है और 50 बार अपने न्यूनतम मान पे आता है, इसलिए इसे हम 15 हर्ट्ज या 50 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी कहते हैं। तो अब चलते हैं अपन डीसी में। तो डीसी में क्या होता है, ऐसी विद्युत धारा जिसका कि मान व दिशा समय के अनुसार नहीं बदलता है, मतलब पॉजिटिव तो पॉजिटिव है, नेगेटिव तो नेगेटिव है, जैसे कि इसमें सिंबल में दिखाया गया है। अब एसी में क्या हो रहा था दोस्तों, एसी में इस तरह का सिंबल था, एक बार पॉजिटिव में जा रहा था, एक बार नेगेटिव आके फिर पॉजिटिव में जा रहा था। लेकिन डीसी में क्या है, पॉजिटिव तो पॉजिटिव, नेगेटिव नेगेटिव। इसलिए हमें जब डीसी में हम हमारा जो रिमोट वगैरह का सेल उल्टा लग जाता है तो वह काम नहीं करता है, क्योंकि उसको नेगेटिव मिलता ही नहीं है। भाई एसी में तो फेज़ और न्यूट्रल यानी पॉजिटिव नेगेटिव एक ही में था, एक ही साइकिल में, तो उस काम कर जाता था। लेकिन डीसी में क्या होता है, पॉजिटिव नेगेटिव अलग-अलग होते हैं, जिस कारण उल्टे सीधे लगने पर वो डिवाइस काम नहीं करता है। तो आपने देखा होगा बैटरी के ऊपर प्लस का निशान माइनस का निशान बना होता है। ये देखिए यहाँ प्लस माइनस वाला ब्लैक से दे रखा है और प्लस वाला रेड से दे रखा है। तो एसी में क्या होता है, डीसी में प्लस माइनस एक अलग-अलग होता है, ठीक है, अलग-अलग होता है, इसकी मान और दिशा नहीं बदलता। अब देखिए यहाँ पे ये पॉजिटिव है तो ये पॉजिटिव ही चलेगा, इस तरह से भी बना सकते हैं हम एसी एस, इसका साइकिल डिजाइन डीसी का। ये नेगेटिव होता है तो नेगेटिव, जैसे कि मैंने बताया था ऊपर पॉजिटिव होता है और नीचे नेगेटिव होता है, ठीक है। तो इसमें क्या पॉजिटिव नेगेटिव अलग-अलग होता है, इसलिए इस डीसी के अंदर पोलरिटी का फर्क पड़ता है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, आपको ये समझ में आ गया एसी डीसी। एसी वह विद्युत धारा जिसका कि मान और दिशा समय अनुसार परिवर्तन होता रहता है, है ना। और डीसी जिसका मान और दिशा समय के अनुसार नहीं बदलता है उसे डीसी कहते हैं या डायरेक्ट करंट कहते हैं। एसी करंट जिसका मान और दिशा समय अनुसार बदलता रहता है, यानी कि अल्टरनेट, अल्टरनेट मतलब एक बार पॉजिटिव एक बार नेगेटिव, एक बार पॉजिटिव एक बार नेगेटिव, तो अल्टरनेटिंग चल रहा है, इसलिए हम इसको कहते हैं अल्टरनेटिंग या एसी करंट, ठीक है।
फ्रेंड, एसी और डीसी समझ में आ गया आपको। एसी जिसका मान और दिशा समय अनुसार बदलता रहता है, मतलब एक साइकिल के रूप में चलता है, उसे हम एसी या अल्टरनेटिव धारा या प्रत्यावर्ती धारा कहते हैं। और डीसी जिसका मान और दिशा नहीं बदलता, जैसे कि हमने पहले देखा था कि बैटरी, बैटरी में पॉजिटिव टर्मिनल से पॉजिटिव ही आएगा और नेगेटिव में नेगेटिव आएगा, जबकि एसी में क्या होता है, एसी में पॉजिटिव नेगेटिव दोनों मिक्स होता है। ठीक है, एक आधा साइकिल पॉजिटिव का होता है और आधा साइकिल नेगेटिव का होता है। तो ये है एसी और डीसी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारे पास विद्युत के मुख्य कारक। अब जब किसी तार में, circuit में विद्युत धारा बहेगी या electrons फ्लो होंगे तो क्यों होते हैं, और उस भाई उसको फ्लो होने के लिए भी कोई पावर, कोई ताकत चाहिए, तो किन किन कारणों से विद्युत धारा प्रवाह होता है किसी circuit में या किसी तार में, तो वही जानेंगे। तो क्या है नेक्स्ट टॉपिक हमारा, विद्युत के मुख्य कारक, मतलब विद्युत धारा बहने के कौन-कौन से कारक हैं। पहला है विद्युत दबाव यानी इलेक्ट्रिकल प्रेशर, ठीक है। दूसरा है विद्युत प्रवाह यानी इलेक्ट्रिक करंट, और तीसरा है विद्युत अवरोध यानी इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस, ठीक है। इन तीनों के बारे में हम अब एक एक करके पढ़ते हैं। सबसे पहला आता है हमारे पास विद्युत दबाव। किसी चालक में, मतलब कंडक्टर में, विद्युत धारा कंडक्टर में ही बहेगा, ठीक है। किसी चालक में विद्युत धारा को बहने के लिए या किसी चालक में electrons को गति देने के लिए हमें एक प्रेशर की आवश्यकता होती है, ठीक है। एक प्रेशर की आवश्यकता होती है, मतलब जो electrons किसी मेटल का इलेक्ट्रॉन से मान लीजिए दोस्तों, तो अपने आप तो बहने नहीं लगेगा भाई, अपना आप तो वो इधर उधर बहने नहीं लगेगा, वो जहाँ है वहीं रहेगा, चाहे उसमें पाँच electrons हो या छः हो या तीन हो, वो अपने स्थान पे ही यथावत रहेगा। कब तक? जब तक कि उस, उसमें कोई बाहरी प्रेशर ना लगाया जाए, ठीक है। तो क्या होता है, किसी चालक में electrons को गति देने के लिए या एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने के लिए आवश्यक दबाव को क्या कहते हैं, विद्युत वाहक बल, विद्युत वाहक बल के, बल कहते हैं, सॉरी, विद्युत किसी चालक तार में electrons को गति देने के लिए आवश्यक दबाव को विद्युत वाहक बल कहा जाता है, जिसे हम वोल्टेज कहते हैं, वोल्टेज के नाम से जानते हैं, ठीक है। आपने देखा होगा 220 वोल्टेज, 300 वोल्टेज, ठीक है। तो इस तरह से उसे क्या कहते हैं हम, वोल्टेज। और उसको हम किसी circuit में किससे प्रदर्शन दिखाते हैं, वी से दिखाते हैं। किससे दिखाते हैं दोस्तों, वी से दिखाते हैं हम उसको, ठीक है, कैपिटल वी से। कहीं कैपिटल वी नज़र आ गया हमें, इसका मतलब उस जगह पे वोल्टेज है, ठीक है। अब कैसे बहता है, अब मान लीजिए कोई हमारे घरों में नल की सप्लाई है, ठीक है, अब उसमें पानी फ्लो होता है, अब पानी अपने आप तो फ्लो नहीं होगा, ठीक है, तो क्या होता है, नगर पालिका या नगर निगम जो होता है एक पानी की टंकी बनाया जाता है शहर के बीच में, या आवश्यकता अनुसार एक पानी की टंकी बनाते हैं, जिसको कि बहुत हाइट पे रखा जाता है, बहुत ऊंचाई पे रहता है वो। क्यों रहता है? ऊंचाई पे होने के कारण क्या होता है, ग्रेविटी जो होती है, ग्रेविटी पानी पे दबाव डालेगी, ठीक है, ग्रेविटी पानी पे दबाव डालेगी, जिस कारण उस दबाव के कारण वह पानी फ्लो होगा, ठीक है। इसमें जो वोल्टेज है वो कौन है? ग्रेविटी, ठीक। ग्रेविटी को क्या कह सकते हैं अपन? विद्युत वाहक बल, यानी विद्युत दबाव, इलेक्ट्रिकल प्रेशर, ठीक है। और पानी क्या है अपना? पानी है हमारा electrons, हम मान के चलते हैं पानी electrons है और ग्रेविटी विद्युत दबाव। अब पानी जब तक नहीं बहेगा जब तक कि पानी पे कोई दबाव नहीं पड़ेगा। अगर मान लीजिए इस टंकी को ऊंचाई पे ना रखें हम, जो टंकी बनाया जाता है उसको अगर ऊंचाई पे ना रखें, ज़मीन पे रख दें, तो क्या हमारे घरों तक वाटर की सप्लाई या पानी की सप्लाई आ पाएगी? नहीं आ पाएगी। इसीलिए टंकी को ऊंचाई पर रखा जाता है। क्यों? क्योंकि ग्रेविटी पानी पे दबाव डालेगी, जिससे पूरी सिटी में वाटर की सप्लाई हो जाएगी। तो ये होता है विद्युत वाहक बल। इसी तरह से क्या होता है, विद्युत धारा जब तक नहीं बहेगा जब तक कि उसमें कोई इलेक्ट्रिकल प्रेशर ना दिया जाए, इलेक्ट्रिकल प्रेशर या वोल्टेज, जिसे हम आम भाषा में वोल्टेज कहते हैं, ठीक है। दूसरा है हमारे पास विद्युत प्रवाह यानी इलेक्ट्रिकल करंट। जैसा कि मैंने बताया, अब मान लीजिए, मैं इसको क्लियर कर देता हूँ। मान लीजिए पानी की टंकी है, ठीक है। अब इस पानी की टंकी में पानी नहीं है, पानी बिल्कुल नहीं है, खाली पड़ा हुआ है। ग्रेविटी तो है, दबाव तो दे रही है, लेकिन पानी नहीं है, तो उसको कौन कैसे फ्लो करेंगे भाई? क्या चीज़ फ्लो करेगा? हवा को फ्लो करेगा? नहीं। तो पानी क्या होता है, पानी को आप मान सकते हैं electrons, यानी जब तक इस टंकी में electrons नहीं है तो ग्रेविटी किसको भेजेगा? किसी को नहीं भेजेगा, तो ग्रेविटी अपना काम नहीं करेगा। तो क्या होता है, जब ग्रेविटी प्रेशर डालती है पानी के ऊपर तो पानी फ्लो होता है, या कि मान अगर या मान के चलिए जब वोल्टेज दिया जाता है किसी कंडक्टर, किसी circuit के छोर पर, तो क्या होता है, वह प्रेशर डालती है, जिस कारण electrons फ्लो होता है, यानी कि पानी फ्लो होता है। जब टंकी पे ग्रेविटी प्रेशर डालता है और टंकी में पानी मौजूद हो तो क्या होता है, वो पानी सप्लाई होने लग जाता है। तो ये होता है इलेक्ट्रिकल करंट यानी कि electrons. करंट को हम एम्पियर से प्रदर्शन, एम्पियर कहते हैं, मतलब इसको क्या कहते हैं हम इसको, एम्पियर, और इसको कैपिटल ए से दर्शाया जाता है। Circuit में कहीं लिखा होगा 2.2 ए, इसका मतलब है उस जगह पे 2.2 एम्पियर होता है। वाले वीडियो में आपको बताया था कि जो electrons होता है वो बैटरी के पॉजिटिव से नेगेटिव की ओर, सॉरी नेगेटिव से पॉजिटिव की ओर फ्लो होता है, ठीक है, पॉजिटिव से नेगेटिव, ये डीसी Circuit में होता है, ठीक है। नेक्स्ट तीसरा होता है हमारे पास इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस, ठीक है, इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस ये क्या होता है, किसी भी कंडक्टर में, कोई सा भी कंडक्टर हो, चाहे कॉपर हो, गोल्ड हो, तांबा हो, सॉरी पीतल हो, जर्म, एल्यूमिनियम हो, कुछ भी हो, जब उसमें electrons फ्लो होता है तो क्या होता है, उसमें कुछ ना कुछ अवरोध होता है। किसी भी, किसी भी धातु में कुछ ना कुछ अवरोध होता है। अब पानी की टंकी का एग्जाम्पल देते हैं हम। मान लीजिए यहाँ से नल की सप्लाई हुई, ठीक है, तो इसमें अवरोध कौन-कौन है, जैसे मान लीजिए यहाँ पे पाइप बेंड हो रहा है तो ये प्रेशर को थोड़ा कम कर देगा, फिर आगे कहीं और बेंड होगा वहाँ प्रेशर को कम कर देगा, बीच में कहीं और जॉइंट होंगे वहाँ प्रेशर कम हो जाएगा। इसी तरह किसी भी कंडक्टर में जब विद्युत धारा प्रवाह किया जाता है तो क्या होता है, उसमें कुछ ना कुछ रुकावट आती है विद्युत को बहने में। तो पूरी, पूरे जितने electrons बहना होता है उसमें से कुछ electrons कंडक्टर द्वारा रोक लिया जाता है, जिस कारण ही कंडक्टर हीट होता है। यह आगे के चैप्टर में आएगा, लॉसेस जो होता है उनमें पता चलेगा आपको। तो क्या होता है, विद्युत अवरोध क्या होता है, जब किसी भी कंडक्टर में विद्युत धारा प्रवाह किया जाता है तो वह उसमें कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस उत्पन्न करता है। किसमें, विद्युत धारा के बहने में। उसे हम क्या कहते हैं, विद्युत अवरोध या इलेक्ट्रिकल करंट, जिसे हम ओम के नाम से जानते हैं। ये दोस्तों ओम वाला ओम नहीं है, ये है ओ एच एम वाला ओम, ठीक है। ओम्स लॉ जो नेक्स्ट चैप्टर में आएगा हमारे, ओम्स लॉ के हिसाब से उसे ओम्स का ओम कहा जाता है, जिसका सिंबल दोस्तों ये होता है, ठीक है। और इसे हम, इसका ओम्स होता है और इसको हम Circuit में इस तरह से दर्शाते हैं। कहीं पे ऐसा निशान आ जाता है Circuit में तो इसका मतलब है ये रेजिस्टेंस है इस तरह से, ठीक है। और इसे कैपिटल आर से प्रदर्शन दिखाया जाता है, कैपिटल आर से दिखाया जाता है। वोल्टेज को कैपिटल वी से दिखाते हैं, एम्पियर को कैपिटल ए से दिखाते हैं और इसको रेजिस्टेंस को कैपिटल आर से, यानी कि रेजिस्टेंस, इसका मात्रक क्या होता है? ओम। इलेक्ट्रिकल प्रेशर का मात्रक क्या होता है? वोल्टेज। इलेक्ट्रिकल करंट का मात्रक क्या होता है? एम्पियर। ठीक है, तो ओम समझ में आ गया। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे अगले वीडियो में रेजिस्टेंस के बारे में, circuit के बारे में कि circuit कितने प्रकार का होता है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए और सब्सक्राइब के पास में जो घंटी का बटन है उसे ज़रूर प्रेस कर दीजिए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।